हेलो अस्टुडेंट आज हमारी ग्रामर की नई खुलास है तो इसमें हमारा आज का रूल क्या है? सम नाउन्स लुक प्लिवरल कुछ नाउन्स प्लिवरल दिखते हैं बट लेकिन और सिंग्णूलर in meaning में कैसे होते हैं singular होते हैं such nouns ऐसे nouns टेक लेते हैं एस singular वर्ब अपने साथ कैसी वर्ब लेते हैं singular वर्ब लेते हैं जैसे एक्जामपल देखिए सम्मन्स न्यूज mathematics physics politics मेजल्स रिकेट्स मम्स ये तीनों क्या हैं बीमारियों के नाम हैं उसके बाद symbols phonetics से बेलियार से इन सबके साथ कैसी वर्ब का यूज होगा singular वर्ब का यूज होगा आएम एक्जामपल देखते हैं जैसे दन्यूज that you have brought are not good दन्यूज that you have brought जो आपने न्यूज पाई हुआ कैसी है गलत है तो दन्यूज दन्यूज कैसी कैसा subject है singular है इसको कैसा माने जाता है singular थी इसके साथ singular वर्ब का यूज होगा यहाँ पर आर का यूज नहीं होगा किसका यूज होगा इसका यूज होगा उसी तरह यहाँ पर that you है ना you के साथ have का यूज हुआ है मतलब यह सहीं है next example देखिए politics are not a hard subject politics are not a hard subject ही बात हो रहे तो politics कैसा होता है singular होता है तो इसके साथ वर्ब कैसी लगेगी singular वर्ब का यूज होगा इसका यूज होगा इसके साथ next example क्या है his politics is extreme his politics is extreme यहाँ पर क्या सिंस निकल रहा his politics मतलब knowledge की बात हो रहे एक्स्ट्रीम मतलब अतिधिक होता है ठीक विशाल huge enormous यह सब इसके synonyms हो जाते हैं उसके knowledge की बात हो रहे ती यहाँ पर each की जगा क्या हो जाएगा आर हो जाएगा यहाँ पर आर हो जाएगा लेकिन यहाँ पर क्या यहाँ पर subject की बात हो रहे थी इस वाज़े से यहाँ पर क्या था इच का यूज हुआ था यहाँ पर इसका यूज हूज हू होती है लेकिन यहां पर five लिखा है five के साथ हमें प्लूरल चाहिए तो सम्मंस का प्लूरल क्या हो जाएगा यस यूडबल यम ओ यान यस यस यह हो जाएगा इसका प्लूरल उसके बाद यह सही हो जाएगा next क्या है months are very dangerous disease months क्या थैसके साथ वर्व कैसी यूज होगी इसके साथ singular वर्व का यूज होगा आर का यूज नहीं क्या यूज होगा इच का यूज होगा ठीक आपको अगर नहीं सब्सक्राइब कर लेजिए और अपने